Hello friends, welcome to Pimpalkar Academy और मैं हूं Harsha PIMPALKAR. तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस कर रहे हैं वैशेषिक दर्शन। एंड वैशेषिक दर्शन के प्रणेता है, प्रवर्तक है, वो है महर्षि कणाद और उनका वास्तविक नाम है उलूक। यह दर्शन कणाद या औलक्य दर्शन के नाम से भी जाने जाते हैं। इसलिए आज का जो वीडियो फ्रेंड्स होने वाला है वैशेषिक दर्शन में जो महत्वपूर्ण टॉपिक है वो है संसर्गाभाव और अन्योन्याभाव। तो संसर्गाभाव किसे कहते हैं, ये जो दो भेद है ये महत्वपूर्ण माने जाते हैं वैशेषिक दर्शन में। तो वैशेषिक दर्शन, वैशेषिक मतानुसार संसर्गाभाव का अर्थ है दो वस्तुओं में संसर्ग या संबंध का अभाव, अर्थात किसी एक वस्तु का दूसरी वस्तु का अभाव, यानी एक जो वस्तु है उसमें दूसरी वस्तु का गुण ही नहीं है, उनका क्या है, उसका अभाव है। जैसे उदाहरण तौर पर यहाँ पे दिया गया है कि अग्नि में शीतलता का अभाव, अंततः संसर्ग का भाव संबंध यानी रिलेशन का यहाँ पे क्या है, अभाव है। यहाँ पे जो उदाहरण दिया है फ्रेंड्स, यहाँ पे अग्नि में शीतलता का अभाव है। हम कह सकते हैं कि अग्नि में शीतलता का अभाव है, हाँ, क्यों? क्योंकि अग्नि शीतल रहती है यानी ठंडी रहती है, नहीं। अगर आग में हम हाथ डालने जाए ना तो हमें शीतल ठंड नहीं लगेंगे, हमारा ही हाथ क्या हो जाएगा, जल जाएगा। इसलिए जो उदाहरण दिया है उन्होंने संसर्गाभाव में ये महत्वपूर्ण माना जाता है, यानी अग्नि शीतल नहीं है और शीतलता अग्नि में जो अनुभव है, अभाव है, उनका जो गुण है उनका क्या है, अभाव है। यानी अग्नि शीतल नहीं है और शीतल अग्नि नहीं हो सकती, ये दोनों क्या है, वस्तुस्थिति दोनों ही अलग-अलग है। इसलिए ये जो उन्होंने उदाहरण तौर पर हमें दिया है ना संसर्गाभाव में, ये एक महत्वपूर्ण है। अगर दोनों को एक साथ रखा जाए ना तो अग्नि अपना गुण काम करने वाली है और शीतलता अपना काम करने वाला है। अगर हमारा हाथ जल जाए ना तो हम ठंडे पानी में हम हाथ डाल सकते हैं, लेकिन हाथ ठंडे हाथ, हाँ, जो शीतल जल में हाथ डालने के बाद हम अग्नि में अगर हाथ डाल देना तो वो अपना काम करने वाली है हमारे हाथ को जलाने का। इसलिए संसर्गाभाव में ये महत्वपूर्ण उदाहरण दिया गया है। और सेकंड है उनका जो भेद है वो है अनन्य भाव। इसका अर्थ होता है कि जो दो वस्तुओं का एक न होना, यानी दो वस्तुएं रखी गई है, जैसे कि ये उदाहरण देते हैं कि अग्नि जल, पहले हमने उदाहरण दिया था अग्निशीतल, इनका ये अभाव है। और दूसरे तौर पर देते कि एक वस्तु का दूसरी वस्तु में न होना, यानी अग्नि क्या नहीं है, जल नहीं हो सकती, घट पट नहीं हो सकता। एतेव अनन्या भाव क्या है, तादात्म्य यानी आइडेंटिटी का यहाँ पे अभाव है। यह क्या है, अनादि एवं अनंत है। हम आज ये नहीं कह सकते कि अग्नि क्या है, जल है और घट पट है। अग्नि तो अग्नि अपना काम करने वाली है, जल को प्यास बुझाने का काम करने वाली है। या कहीं पे आग लगने वाली है तो वो क्या करती है, बुझाने का काम कौन करता है, जल करता है, और अग्नि जलाने का काम करती है। इसलिए ये अनन्य भाव में एक न होना, यानी दो वस्तु का एक न होना, क्योंकि अग्नि जल नहीं हो सकती और जल अग्नि नहीं हो सकता, इसलिए भी इसीलिए ये एक उदाहरण देते हैं कि घटपट नहीं हो सकता। तो इसलिए ये अनादि भी है और अनंत है। आज ठीक है, अनादि यानी हम कल रहेंगे या नहीं रहेंगे ये हमको मालूम नहीं है, लेकिन आज है लेकिन कल नहीं रहेगा, ऐसे हम ये नहीं कर सकते। ये आज भी है, कल भी है और हमेशा ही रहेगा। और ये क्या है, हमारे रहने या न रहने के बाद भी ये क्या है, उदाहरण हमेशा ही क्या रहता है, अनंत रहता है, ये मिटने वाला नहीं है। इसीलिए जो वैशेषिक दर्शन में इन्होंने संसर्गाभाव और अनन्या भाव में ये जो भेद किया है ये महत्वपूर्ण है। Thank you, thank you for watching my video friends.